हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग आज की वीडियो में प्रश्नावली तीन दशमलव एक को हल करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने समुच्चय, संबंध एवं फलन और त्रिकोणमिति का परिचय पढ़ लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिए। आइए देखते हैं प्रश्नावली तीन दशमलव एक। पहली सवाल कह रहे हैं कि निम्नलिखित डिग्री माप के संगत रेडियन माप ज्ञात कीजिए। पहली सवाल में उन्होंने कहा है कि डिग्री को, किसको, डिग्री में कुछ माप दी गई हैं, उन मापों को आप रेडियन में परिवर्तित कीजिए। किसमें परिवर्तित कीजिए? रेडियन में परिवर्तित कीजिए। हमने आपको डिग्री से रेडियन में परिवर्तित करने के लिए जो फॉर्मूला बताया था उसमें हमने कहा था कि जब आप डिग्री से रेडियन में जाइएगा तो उसमें पाई बटा एक सौ अस्सी से क्या कीजिएगा, गुणा कीजिएगा। आइए देखते हैं, पहली सवाल है पच्चीस डिग्री। पहली सवाल है पच्चीस डिग्री। इस पच्चीस डिग्री को हमें रेडियन में परिवर्तित करना है, तो क्या करेंगे हम इस पच्चीस डिग्री को रेडियन में परिवर्तित करने के लिए पच्चीस डिग्री में पाई बटा एक सौ अस्सी से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। ठीक है, अब यह जो होगा वो किस में परिवर्तित हो जाएगा, रेडियन में हो जाएगा। इसका बटा हम लोग क्या कर लेते हैं, एक कर लेते हैं। ये हो जाएगा पच्चीस पाई बटा एक सौ अस्सी। ठीक है, देखिए भिन्न को सरल कर लेते हैं, पाँच से काटते हैं तो ये कितना हो जाएगा, पाँच पचे पच्चीस, नीचे काटेंगे तो पाँच तिहाई पंद्रह, बचेगा कितना, तीन, तीन बचेगा तो जीरो के साथ जाकर कितना हो जाएगा, तीस, पाँच छः तीस, ये हो जाएगा पाँच पाई बटा छत्तीस रेडियन। ये रही आपकी पहली सवाल। देखिए बढ़ते हैं अगली सवाल की ओर। प्रश्न संख्या पहले के दूसरे में, प्रश्न संख्या पहले के दूसरे में सवाल है माइनस सैतालीस अंश तीस मिनट, माइनस सैतालीस डिग्री तीस मिनट। हमें माइनस सैतालीस डिग्री तीस मिनट को रेडियन में परिवर्तित करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस तीस मिनट को क्या डिग्री में परिवर्तित करेंगे। ठीक है, तो कैसे करेंगे, लिखेंगे हम जानते हैं क्या, एक डिग्री बराबर साठ मिनट होता है। एक डिग्री बराबर कितना होता है, साठ मिनट होता है। तो हमें क्या करना है, मिनट से डिग्री में जाना है, तो एक बटा क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा। कितने मिनट हमारे पास, तीस मिनट है, तो ये हो जाएगा तीस मिनट बराबर तीस बटा साठ। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, इसे एक से एक जीरो कट कर देंगे, तीन से इसे काटेंगे तो कितना हो जाएगा, साठ, अर्थात तीस तीस मिनट बराबर एक बटा दो अंश। ठीक है, आइए इसे हल कर लेते हैं। तो यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा माइनस सैंतालीस अंश प्लस तीस मिनट। तीस मिनट को हमने किसमें बदल लिया है, डिग्री में बदला है, तो ये कितना हो जाएगा माइनस सैंतालीस डिग्री प्लस एक बटा दो अंश। इसका बटा एक करेंगे और इसे क्या करेंगे, हल करेंगे। हल करेंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा, लस हो जाएगा दो, सैंतालीस दूना कितना हो जाएगा दो सते चौदह, हासिल कितना एक, दो चौक आठ और एक नौ, माइनस चौरानवे प्लस दो इक्यानम एक इक्यानम एक। ठीक है, तो यहाँ चौरानवे में क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस तिरानवे बटे दो। ये पूरा हमारा किसमें बदल गया, डिग्री में बदल गया है। अब हम सवाल को रेडियन में परिवर्तित करेंगे। माइनस तिरानवे डिग्री दो, माइनस तिरानवे बटा दो किसे, डिग्री को रेडियन में। ठीक है, देखिए माइनस तिरानवे डिग्री बटा दो को किसमें बदलना है, रेडियन में। क्या करना है हमें, पाई बटा एक सौ अस्सी से गुणा, यहाँ हो जाएगा तिरानवे बटा दो गुणे पाई बटा एक सौ अस्सी। आंसर हो जाएगा माइनस तिरानवे पाई बटा तीन सौ साठ। ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, किसमें हो जाएगा ये, रेडियन में। ठीक है, देखिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा कितना, 240 अंश, 240 अंश। सवाल नंबर तीन, 240 अंश। 240 अंश को हमें क्या करना है, रेडियन में परिवर्तित करना है। किसमें, रेडियन में। ठीक है, देखिए ध्यान से, सबसे पहली बात हमारे पास जो अंश है वो पूरा अंश में है, इसलिए परिवर्तित करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ हो जाएगा 240 अंश गुणे पाई बटा 180। यहाँ हो जाएगा एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, छः चौके चौबीस, छः तिरिक अठारह, चार पाई बटा तीन, क्या रेडियन। ठीक है, देखिए प्रश्न संख्या एक के अंतिम सवाल की ओर बढ़ते हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि 520 डिग्री को रेडियन में परिवर्तित कीजिए। 520 डिग्री को 500 520 डिग्री को हमें रेडियन में परिवर्तित करना है। देखिए 520 डिग्री को जब परिवर्तित करेंगे तो कितना हो जाएगा, 520 गुणे पाई बटा 180। ठीक है, ये कितना हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, और काटेंगे तो कितने से कट सकता है, दो से। कितने से, दो से। दो दूना चार, एक बचेगा, दो छंग बारह, छब्बीस पाई बटा नौ, दो नवा अट्ठारह। ये हो जाएगा आपका क्या आंसर, किसमें, रेडियन में। ठीक है, रेडियन को उसकी घात पर सी के हिसाब से भी लिखते हैं, इसलिए हमारा आंसर होगा छब्बीस पाई बटा नौ रेडियन। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या दो। प्रश्न संख्या दो में हमसे कहा गया है कि निम्नलिखित रेडियन मापों को अंश में बदलिए, डिग्री में बदलिए, मतलब टाइप टू, मतलब टाइप टू। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में पहली सवाल है सोलह बटा पाई, सोल ग्यारह बटा सोलह, ग्यारह बटा सोलह। आपको बता दें कि इस बार हमें कहां से, रेडियन से डिग्री में जाना है। रेडियन से कहां जाना है, डिग्री में जाना है। ठीक है, देखिए ग्यारह बटा सोलह कितना लिखा है, ग्यारह बटा सोलह रेडियन। तो ग्यारह बटा सोलह रेडियन है, तो हम जानते हैं कि रेडियन से जब डिग्री में जाते हैं तो एक सौ अस्सी बटा पाई से क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा ग्यारह बटा सोलह गुणे एक सौ अस्सी बटा पाई। ठीक है, क्या कर लीजिए, इसे हल कर लीजिए। और आप चाहें तो यहाँ आपसे कहा गया है कि आप पाई का मान बाईस बटे सात का क्या कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं। देखिए यहाँ हो जाएगा ग्यारह बटा सोलह और गुणे एक सौ अस्सी बटा बाईस बटा सात, हमने पाई का मान रख दिया। ये जो सात है वो कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगी ग्यारह गुणे एक सौ अस्सी गुणे सात बटा सोलह गुणे बाईस। दो से कट कर दीजिए, ग्यारह दूना बाईस। ठीक है, आगे कट करेंगे तो ये हो जाएगा, इससे कट हो जाएगा, दो से कटेंगे दो नवा अठारह, नौ हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए और भी कट कर सकते हैं, इसे इसे इससे कट करेंगे, अभी नहीं कट करते हैं। नब्बे गुणे सात बटा कितना हो जाएगा, सोलह। ठीक है, चार से कट कर देते हैं, चार दूना आठ नहीं होगा, दो से करते हैं तो ये हो जाएगा पैंतालीस गुणे सात बटा दो आठ सोलह। ठीक है, सात से गुणा कर दीजिए, सात पचे पैंतीस, हासिल कितना लगेगा तीन, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन इकतीस बटा आठ, तीन सौ पंद्रह बटा आठ डिग्री। ठीक है, ये रहा आपके क्या पहले क्वेश्चन का आंसर, तीन सौ पंद्रह बटा आठ डिग्री। प्रश्न संख्या दो देखिए, प्रश्न संख्या दो है माइनस चार, कितना है माइनस चार, माइनस चार। ठीक है, तो देखिए माइनस चार रेडियन को हमें किसमें बदलना है, डिग्री में बदलना है, इसलिए सबसे पहला स्टेप है कि माइनस चार बटा एक को हम लोग कितने से, एक सौ अस्सी बटा पाई से क्या करें, गुणा करें, और पाई का मान कितना रखें, बाईस बटे सात। तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस चार बटे एक गुणे एक सौ अस्सी बटा बाईस बटे सात। ये सात जो है वो कहाँ चला जाएगा, अंश में चला जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस चार गुणे एक सौ अस्सी गुणे सात बटा कितना, बाईस। ठीक है, हल कर लीजिए इसे, दो से काटेंगे, दो दूनी चार, दो एक अन्नम दो, दो एक अन्नम दो, आगे कटेगा ही नहीं, ये हो जाएगा कितना, सात दूनी चौदह, माइनस चौदह गुणे अट्ठारह, एक सौ अस्सी बटा कितना, ग्यारह। ठीक है, आगे देखिए चौदह से गुणा कर रहे हैं यहाँ, तो ये हो जाएगा जीरो, चौदह चौदह से पूरा कर लेते हैं, चौदह गुणे कितना अट्ठारह, आठ चौक बत्तीस हासिल तीन, आठ इक्यानवे आठ तीन ग्यारह, एक चार, एक का एक से एक, दो चार एक पाँच और एक और एक दो, यहाँ हो जाएगा दो पाँच दो जीरो बटा ग्यारह डिग्री। ठीक है, ये रहा आपके क्या दूसरे प्रश्न का आंसर। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीसरे की ओर। प्रश्न संख्या तीन में कह रहे हैं पांच पाई बटा तीन, पांच पाई बटा तीन को किसमें बदलिए, डिग्री में परिवर्तित कीजिए। तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहला स्टेप पांच पाई बटा तीन गुणे एक सौ अस्सी बटा पाई। इस बार पाई से पाई क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और ये हो जाएगा पाँच गुणे एक सौ अस्सी बटा तीन, तीन से गुणा कर, तीन से भाग दे दीजिए, तीन छः कितना हो जाएगा अट्ठारह, तो ये हो जाएगा छः पंजे तीन सौ, तीन सौ डिग्री। ठीक है, ये रहा आपकी प्रश्न संख्या तीन का आंसर। प्रश्न संख्या चार है सात पाई बाई छः, सात पाई बाई छः। हम आशा करते हैं कि आप ये अंतिम प्रश्न स्वयं से लगा लेंगे। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन की ओर। प्रश्न संख्या तीन में है, कह रहे हैं कि एक पहिया है, एक पहिया एक मिनट में तीन सौ साठ, तीन सौ साठ परिक्रमण करता है, तो एक सेकंड में कितने रेडियन माप का कोण बनाएगा। ठीक है, एक पहिया है, पहिया कैसा होता है, गोलाकार होता है। अगर पहिया गोलाकार होगा तो एक चक्कर लगाने में उसके द्वारा अंतरित जो कोण होगा रेडियन में वो टू पाई हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू पाई हो जाएगा। देखिए ध्यान से, प्रश्न संख्या तीन, ठीक है, कह रहे हैं कि एक पहिए द्वारा एक मिनट में तीन सौ साठ परिक्रमण करता है, तो पहिया एक चक्कर में क्या, पहिया या पहिए द्वारा एक चक्कर में, एक चक्कर में अंतरित कोण, अंतरित कोण, पूरा चक्कर घूमेगा तो भैया टू पाई, टू रेडियन कोण, टू पाई रेडियन कोण बना लेगा एक चक्कर में, और वो परिक्रमण कितना करता है तीन सौ साठ। ठीक है, तब तीन सौ साठ परिक्रमण में अंतरित कोण, अंतरित कोण कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ परिक्रमण कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ गुणे कितना, टू पाई। जैसे एक चक्कर में अगर टू पाई है तो दो चक्कर में दो से गुणा हो जाएगा चार पाई, तीन चक्कर में तीन से गुणा हो जाएगा छह पाई। उसी प्रकार से तीन सौ साठ परिक्रमण में कितना बना लेगा, तीन सौ साठ गुणे दो पाई। अब ये जो तीन सौ साठ परिक्रमण है वो उसे तीन सौ साठ परिक्रमण करने में एक मिनट का समय लगता है, अर्थात एक मिनट में, एक मिनट में में पहिया पहिया 360 परिक्रमण करता है, 360 परिक्रमण करता है, ठीक है। अगर पहिया एक मिनट में 360 परिक्रमण करता है तब एक मिनट में अंतरित कोण, तब एक मिनट में अंतरित कोण कितना हो जाएगा? 360 गुणे दो पाई रेडियन, ठीक है। यही तो बात ऊपर हुई थी, तो यहां हो जाएगा एक मिनट में 360 पाई टू रेडियन। उन्होंने पूछा एक सेकंड में, हम जानते हैं कि एक मिनट में कितना होता है? 60 सेकंड। 60 सेकंड में अंतरित कोण, 60 सेकंड में अंतरित कोण कितना हो जाएगा? 60 सेकंड में अंतरित कोण हो जाएगा 360 गुणे दो पाई। एक मिनट में पूछा गया इसलिए लिखेंगे एक सेकंड में अंतरित कोण, एक सेकंड में अंतरित कोण कितना हो जाएगा? 360 गुणे दो पाई बटा साठ, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो क्या हो जाएगा? कट जाएगा, छह से इसे काटेंगे छह बार में, तो यहाँ हो जाएगा एक सेकंड में अंतरित कोण, एक सेकंड में अंतरित कोण छह दूनी बारह पाई रेडियन, ठीक है। ये रहा आपकी प्रश्न संख्या तीन का आंसर, ठीक है। सबसे पहली बात, सवाल को ध्यान से पढ़ें और सवाल को ध्यान से पढ़ने के बाद सवाल समझे। वहां सवाल में एक मिस्टेक है जिसमें उन्होंने कहा है 360 डिग्री परिक्रमण में, ठीक है, जबकि वो क्या है? वो है 360 परिक्रमण में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार कह रहे हैं कि एक वृत्त की त्रिज्या जो है वो 100 सेंटीमीटर है, ठीक है। प्रश्न संख्या चार, प्रश्न संख्या चार में उन्होंने कहा है कि एक वृत्त है और उसकी त्रिज्या उन्होंने दी है, वृत्त की त्रिज्या, त्रिज्या को अंग्रेजी में रेडियस कह रहे हैं इसलिए इसे आर से शो करते हैं, और रेडियस कितनी है? 100 सेंटीमीटर। आगे कह रहे हैं और 22 सेंटीमीटर लंबाई की चाप वृत्त के केंद्र पर कितने डिग्री की कोण का माप बनाएगा, ठीक है। और कह रहे हैं जो चाप है, चाप की लंबाई आर्क, ठीक है, चाप की जो लंबाई दी गई है वो 22 सेंटीमीटर है, कितनी है? 22 सेंटीमीटर, ठीक है, 22 सेमी। कह रहे हैं कोण बताइए, ठीक है, कोण केंद्र के वृत्त के, के वृत्त के केंद्र पर बने कोण, कोण थीटा बराबर क्या होगा, ठीक है। देखिए हम लोगों ने क्या सूत्र पढ़ा था, क्या पढ़ा था? सूत्र होता है कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ठीक है। अर्थात अगर इसे हम लोग लिखें तो थीटा बराबर arc, arc length of arc को एल कहते हैं, त्रिज्या को क्या कहते हैं? आर कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी? लेंथ ऑफ आर्क हो जाएगी और रेडियस है, ठीक है। वैल्यू पुट कर दीजिए तो थीटा, थीटा बराबर हो जाएगा, लंबाई कितनी है 22 बटा कितना हो जाएगा 100, ठीक है। ये हो जाएगा क्या 22 बटा 100 डिग्री, ठीक है। लेकिन हमें इसे किसमें लगाना है?
रेडियन में। क्या कह रहे हैं? अच्छा, कोण कह रहे हैं, कोण की माप को किसमें बताइए? डिग्री में बनाइए, डिग्री में बताइए। तो डिग्री में यही होगा, ठीक है। उन्होंने डिग्री में बोला था तो ये हमारा आंसर हो जाएगा डिग्री में, ठीक है। अच्छा सॉरी, यहाँ एक गलती है। गलती ये है कि उन्होंने कहा है कि जो ये वृत्त है, वृत्त का जो कोण बनता है वो रेडियन में हमेशा होता है। किसमें होता है? रेडियन में होता है। तो ये हमारा क्या है? रेडियन है। ये क्या है? रेडियन। इसे हम लोगों को क्या करना पड़ेगा? डिग्री में परिवर्तित करना पड़ेगा। ये हमारा क्या है? रेडियन। बाईस बटा सौ पाई क्या है? बाईस बटा सौ रेडियन, ठीक है। अब इसे हमें क्या करना है? रेडियन से किसमें बदलना है? डिग्री में। किसमें बदलना है? डिग्री में। देखिए रेडियन से डिग्री में जाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? ये हमारा टाइप टू है। टाइप टू में हमें क्या करना पड़ता है? एक सौ अस्सी बटा पाई, ठीक है, ध्यान से। तो यहाँ हो जाएगा क्या? थीटा बराबर बाईस बटा सौ गुणे एक सौ अस्सी बटा पाई, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो क्या हो जाएगा? कट जाएगा। पाई की वैल्यू भी पुट कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा? बाईस गुणे अठारह बटे दस गुणे पाई का मान बाईस बटे सात, ये सात ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा बाईस गुणे अठारह गुणे सात बटा दस गुणे बाईस। बाईस से बाईस कैंसिल हो जाएगा, काट दीजिए इसे, दो नवा अठारह, दो पचे दस, नौ सते तिरसठ बटे पाँच डिग्री, ठीक है ना। ये रहा आपका एक्चुअल आंसर। ये सबसे पहले तो जो आएगा वो आंसर किसमें आएगा? रेडियन में आएगा, क्योंकि जो बात हो रही है वो किसमें हो रही है? वृत्त में हो रही है। और हमने आपको पढ़ाया था कि वृत्त में जब कोण मापा जाता है तो वो क्या होता है? रेडियन में होता है, ठीक है। प्रश्न संख्या पांच की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पांच है कि एक वृत्त जिसका व्यास, एक वृत्त जिसका व्यास चालीस सेंटीमीटर है, व्यास व्यास दिया है उन्होंने। व्यास को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? डायामीटर, इसलिए इसे डी से लिखते हैं। उन्होंने कहा है एक वृत्त है जिसका व्यास कितना है? चालीस सेंटीमीटर है। कितना है? चालीस सेंटीमीटर है। आगे कह रहे हैं और कि एक जीवा बीस सेंटीमीटर लंबाई की है, और उन्होंने कहा है जीवा, क्या कहा है? जीवा। जीवा की लंबाई कितनी है? बीस सेंटीमीटर है। कहा है तो इसके संगत छोटे चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए। किसकी लंबाई ज्ञात करनी है? लेंथ ऑफ आर्क, ठीक है, एल, चाप की लंबाई, चाप की लंबाई। ध्यान से देखिए चाप की लंबाई क्या होगी। सबसे पहले हमें व्यास दिया गया है, हम व्यास का प्रयोग करके त्रिज्या निकालेंगे, ठीक है ना। लिखेंगे क्या? त्रिज्या बराबर दो गुणे व्यास बटे दो, ठीक है। कहां से? त्रिज्या एवं व्यास के संबंध से, ठीक है। ये त्रिज्या और व्यास में क्या होता है, संबंध होता है कि जो त्रिज्या होती है वो व्यास का क्या होती है, आधा होती है। तो यहाँ हमारी जो त्रिज्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी चालीस बटा दो अर्थात कितना, बीस। ये हमारी क्या हो जाएगी, ये हमारा हो जाएगा त्रिज्या, ठीक है। अब आगे उन्होंने कहा है जीवा हमारे पास कितनी है, बीस सेंटीमीटर, और हमें क्या ज्ञात करना है, चाप की लंबाई। तो सूत्र लगा देंगे थे हमने जीवा की, जीवा की लंबाई हमें कितनी दी गई है, बीस सेंटीमीटर। हमने व्यास को क्या कर लिया है, त्रिज्या की फॉर्मेट में बदल लिया है, जो कितना है, बीस सेंटीमीटर, ठीक है। देखिए हम एक क्या बना लेते हैं, आलेख, आरेख बना लेते हैं। ये रहा वृत्त का केंद्र, ये है वृत्त की क्या, त्रिज्या, ठीक है। ये हमारा हो गया बीस सेंटीमीटर, ये भी हमारा कितना हो गया, बीस सेंटीमीटर, और ये भी हमारा क्या है, ये जीवा है, ये भी हमारी क्या है, बीस सेंटीमीटर। ठीक, देखिए ध्यान से, अगर किसी भी त्रिभुज में सभी भुजाएं आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं, तो प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है, साठ डिग्री का होता है, ठीक है ना। क्या लिखेंगे, लिखेंगे वृत्त में त्रिज्या, वृत्त में त्रिज्या एवं जीवा की लंबाई समान है, अतः केंद्र पर अंतरित कोण, केंद्र पर अंतरित कोण साठ डिग्री होगा। सूत्र हम लोग कौन सा लगा देंगे, सूत्र लगा देंगे कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। देखिए कोण हमारे पास कितना है, साठ डिग्री है। अगर हम लोग किसी भी वृत्त में कोण को कोण लगा रहे हैं तो उसे क्या करना पड़ेगा, हमें रेडियन में परिवर्तित करना पड़ेगा। तो हम रेडियन में परिवर्तित करने के लिए इसे पाई बटा तीन से क्या, पाई बटा एक सौ अस्सी से क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं, बराबर चाप। हमें चाप की लंबाई ज्ञात करनी है, इसे एल लिख देते हैं। त्रिज्या कितनी है, बीस सेंटीमीटर, ठीक है। ये देखिए हमारा ये जो जीरो है वो जीरो से क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। छः से छः का नम छः, छः तिरिक अठारह, यहाँ कितना आ जाएगा, पाई बटा तीन बराबर एल बटे बीस, बीस का क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा बीस बटा बीस बटा तीन पाई बराबर क्या हो जाएगा, एल। आप चाहें तो पाई के मान को क्या कर सकते हैं, बाईस बटा सात में रख करके भी इसे सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन जो चाप है वो चाप की लंबाई हो जाएगी, चाप की लंबाई वो बीस पाई बटा कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी, ठीक है। ये रहा क्या, प्रश्न संख्या पाँच का आंसर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या छह।
प्रश्न संख्या छह हमारे पास है, जिसमें कह रहे हैं यदि दो वृत्त, दो वृत्त, दो वृत्तों की समान लंबाई वाले चाप अपने केंद्र पर क्रमशः 60 डिग्री और 75 डिग्री के कोण बनाते हैं तो उनकी त्रिज्याओं में अनुपात ज्ञात कीजिए। ठीक है, हमारे पास क्या है, दो वृत्त हैं जिसमें समान लंबाई के क्या हैं, दो चाप हैं। ठीक है, चाप की लंबाई ये दोनों में क्या है, समान है। प्रश्न संख्या छः, माना एक वृत्त C1 तथा दूसरा वृत्त C2 है। ठीक है, दूसरा वृत्त क्या है हमारे पास, C2 है, जिसमें जिसमें चाप की लंबाई, चाप की लंबाई क्या है, समान है, समान है। ठीक है, चाप की लंबाई को क्या मान लेते हैं, यल, समान है। ठीक है, आगे उन्होंने कहा है तथा केंद्र पर अंतरित कोण क्या है, केंद्र पर अंतरित कोण, अंतरित कोण थीटा वन बराबर साठ डिग्री तथा थीटा टू बराबर कितना, पचहत्तर डिग्री। ठीक है, उन्होंने कहा है तब उनकी त्रिज्या में क्या ज्ञात कीजिए, अनुपात ज्ञात कीजिए। ठीक है, मान लेते हैं, माना वृत्त C1 की त्रिज्या R1 तथा C2 की त्रिज्या क्या हमारे पास है, आर टू है। ठीक है, ध्यान से देखिए, अब हम लोग क्या लिखेंगे, सूत्र लिखते हैं। क्या लिखते हैं, सूत्र कोण, अच्छा ठीक है, सूत्र कोण बराबर चाप बटे क्या, त्रिज्या। हमें त्रिज्या ज्ञात करनी है, तो सबसे पहले पहले वाले के लिए, किसके लिए, वृत्त C1 के लिए, वृत्त C1 के लिए क्या हो जाएगा, C1 के लिए कोण कितना है, 60 डिग्री है, यहाँ हो जाएगा 60 गुणे पाई बटा कितना, 180। क्यों? क्योंकि हमें क्या करना है, इसे रेडियन में बदलना है। हम सवाल कहाँ लगा रहे हैं, वृत्त में लगा रहे हैं। आगे उन्होंने कहा है चाप क्या है, यल है, त्रिज्या हमारे पास क्या है, त्रिज्या क्या है, पहले वाले की त्रिज्या क्या है, आर वन है। ठीक है, ये हो गया क्या हमारा समीकरण नंबर एक। वैसे और आगे चल के इसे समीकरण बनाते हैं, देखिए कैसे इसे सॉल्व कर लेते हैं। ये जीरो से कट गया, छः तिरिक अठारह, तो यहाँ हो जाएगा कितना, पाई बटा तीन बराबर यल बटा आर वन, या आर वन बराबर हो जाएगा तीन यल बटा पाई। ठीक है, ये हो गया समीकरण नंबर कितना, एक।
इसी प्रकार यहाँ क्या लिखेंगे, वृत्त C2 के लिए, वृत्त C2 के लिए, वृत्त C2 के लिए क्या हो जाएगा, कोण कितने डिग्री का है, 75 डिग्री का है, बराबर 75 डिग्री गुणे पाई बटा 180 बराबर क्या हो जाएगा, लेंथ ऑफ आर्क एल हो जाएगी और रेडियस क्या हो जाएगी are to. Solve कर लीजिए, पाँच से काट पाँच से काट लेते हैं इसे, पाँच एक नाम पाँच, दो बचेगा, पाँच पचे पच्चीस, क्या हो जाएगा पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच छः तीस, ठीक है। अभी ये और भी एक बार कट जाएगा, कितने से, तीन से, तीन पचे पंद्रह, तीन एकन्नम तीन, तीन दूनी छः, बराबर एल बटा क्या हो जाएगा are to. तो हमें are to चाहिए, तो are to बराबर क्या हो जाएगा, एल गुणे बारह बटा पाँच पाई, अर्थात क्या are to बराबर बारह एल बटे क्या पाँच पाई। ये हो जाएगा समीकरण नंबर कितना, दो। देखिए ये समीकरण नंबर क्या है, दो, एक है, ये समीकरण क्या है, दो। हमें दोनों वृत्तों की त्रिज्याओं में क्या ज्ञात करना है, अनुपात ज्ञात करना है, इसलिए लिखेंगे क्या, दोनों वृत्त की त्रिज्या में अनुपात, त्रिज्या में अनुपात क्या हो जाएगा, R one upon R two बराबर, ठीक है, आर वन का मान कितना है, तीन एल बटा पाई, कितना है, तीन एल बटे पाई अपान are to का मान क्या है, बारह एल बटे पाई, बारह एल बटे पाई, पाई से पाई क्या हो जाएगा कैंसिल, एल से एल क्या हो जाएगा cancel, R one upon R two बराबर हो जाएगा तीन एकन्नम तीन, तीन चौक बारह, अर्थात R one ratio R two बराबर एक रेशियो चार। ये रहा आपका क्या, दोनों वृत्त की त्रिज्याओं में अनुपात। वीडियो को रोके और नोट कर लें। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सात की ओर। प्रश्न संख्या सात में कहा गया है कि 75 सेंटीमीटर लंबाई वाले 75 सेंटीमीटर लंबाई वाले एक दोल दोलायमान दोलक के एक सिरे से दूसरे सिरे तक दोलन करने से जो कोण बनता है उसकी माप रेडियन में ज्ञात कीजिए, जबकि उसके नोक द्वारा बनाए गए चाप की लंबाई निम्नलिखित है। इसमें तीन सवालें हैं, पहली बार तो 10 है, फिर 15 है, फिर 21 है। ठीक है, देखिए सबसे पहले देखते हैं पहला प्रश्न संख्या सात। ठीक है, आपने घड़ी देखी होगी जिसमें एक घंटे होने के बाद नीचे वो घूमने वाला लगा रहता है, वो, वो क्या कर जाता है, बोल जाता है, उसी की बात हो रही है। कह रहे हैं कि 25 सेंटीमीटर लंबाई है उसकी, 25 सेंटीमीटर यदि उसकी लंबाई है तो वो क्या कहलाएगी, वो एक प्रकार की क्या है, त्रिज्या ही है उसकी। क्या है, त्रिज्या। कितनी है, 25 सेंटीमीटर। ठीक है, कह रहे अच्छा सॉरी पच्चीस सेंटीमीटर नहीं पचहत्तर सेंटीमीटर है। ठीक है, कह रहे हैं कि उसकी नोक द्वारा बनाए गए चाप की लंबाई, ठीक है, और सवाल नंबर एक में उन्होंने कहा है कि जब नोक क्या होती है, घूमती है, मान लीजिए वो क्या है, एक दोलन है, वो इस प्रकार से क्या है, लटक रहा है, जब वो ऐसे करके घूमता है तो ऐसे करके यहाँ तक घूमने में जो उसके द्वारा घूमा जाता है उसमें चाप की लंबाई जो है पहली बार जो है वो कितनी है, दस, कितनी है, दस सेंटीमीटर। ठीक है, ये हो गया हमारा कितना, दस सेंटीमीटर। तो वो कह रहे हैं कि उसके द्वारा बनाए गए कोण की माप रेडियन में ज्ञात कीजिए। किसमें ज्ञात कीजिए, रेडियन में। ध्यान से देखिए, हमें यहाँ दिया गया है चाप की लंबाई, चाप की लंबाई कितनी है, चाप की लंबाई एल बराबर 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ क्या हो जाएगा हमारे पास, हम लोग सूत्र लगा देंगे। क्या सूत्र, कौन सा, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। ठीक है, तो कोण हमारे पास क्या, कोण हमें ज्ञात करना है, तो ये क्या हो जाएगा, कोण बराबर चाप की लंबाई कितनी है 10, त्रिज्या कितनी है 75। ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा, कोण हो जाएगा दस बटे पचहत्तर। ठीक है, अगर हम लोग क्या करें इसे रेडियन में, रेडियन में तो अच्छा हम लोग देखें तो ये हमारे पास क्या है, हम लोग वृत्त में तो सवाल लगा ही रहे हैं, तो ये पहले से ही हमारा क्या है, वृत्त में ही परिवर्तित है, रेडियन में ही परिवर्तित है। इसे कट कर लीजिए एक बार, पाँच दूनी दस और इसे काटेंगे तो पाँच एक नम पाँच और दो बचेगा, पाँच पचे कितना हो जाएगा पच्चीस। ठीक है, अर्थात दो बटा पंद्रह रेडियन। ठीक है, ये रहा आपका प्रश्न संख्या एक। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या दो की ओर, जिसमें उन्होंने हमें चाप की लंबाई दी है, चाप की लंबाई यल बराबर पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर। ठीक है, देखिए फिर से क्या करेंगे हम लोग, पुनः इसी सूत्र का प्रयोग करेंगे। सूत्र हो जाएगा हमारे पास कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, चाप बटे त्रिज्या। तो हमारे पास यहाँ क्या हो जाएगा, कोण कितना है ये तो हमें पता ही करना है, चाप कितनी है पंद्रह, त्रिज्या कितनी है पचहत्तर। तो इसे कट कर लीजिए, पंद्रह पचे पचहत्तर, एक बटा पाँच क्या हो जाएगा रेडियन। ठीक है, एक अंतिम प्रश्न भी है प्रश्न संख्या तीन में, जिसमें उन्होंने कहा है कि चाप की लंबाई, चाप की लंबाई यल बराबर, चाप की लंबाई यल बराबर 21 सेंटीमीटर। ठीक है, देखिए क्या करेंगे, फिर से सूत्र लगा देंगे, क्या, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। तो यहाँ क्या हो जाएगा, कोण हो जाएगा, कोण बराबर चाप, चाप की लंबाई कितनी है 21 सेंटीमीटर, कितनी है 21 सेंटीमीटर, और त्रिज्या कितनी है, त्रिज्या हमारे पास कितनी है 75। ठीक है, तो इस बार तो कुछ कटने के लिए है नहीं, सात पाँच बारह, दो और एक तीन। ठीक है, तीन से कट जाएगा, तीन से कटेगा तो तीन सते इक्कीस, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, अच्छा सात बटे पच्चीस रेडियन हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार प्रश्न संख्या सात के प्रश्न संख्या सात के तीसरे प्रश्न का जो आंसर होगा वो सात बटा पच्चीस क्या होगा, रेडियन होगा। ठीक है, इस प्रकार आपकी प्रश्नावली तीन दशमलव एक समाप्त होती है। I hope video आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।